वेस्ट इंडीज और इंग्लैंड के बीच बारबाडोस में जारी दूसरा टेस्ट मैच ड्रॉ की तरफ बढ़ रहा है। इस मुकाबले से फैंस को काफ़ी उम्मीद थी कि वेस्ट इंडीज़ के इस मैदान पर टीम वेस्ट इंडीज़ जोर कुछ करेगी। घरेलू मैदान है, 12 पॉइंट्स की कीमती लड़ाई है और वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में अगर बने रहना है तो वेस्ट इंडीज़ और इंग्लैंड दोनों को ही ये 12 पॉइंट्स चाहिए थे। लेकिन जिस तरीके से कप्तान वेस्ट इंडीज़ Kraigg Brathwaite ने अपनी पारी को खेला, पूरी पारी से ही मैच पलट के रख दिया है। इस मैच में इंग्लैंड ने अपनी पहली पारी में 507 रन बनाकर 9 विकेट पर पारी को घोषित किया, जिसके बाद मेजबानों ने कप्तान Kraigg Brathwaite की मैराथन पारी के दम पर 411 रन बनाए। चौथे दिन का खेल खत्म होने तक इंग्लैंड ने भी दूसरी पारी में बिना किसी नुकसान के 40 रन बना लिए। इसी के साथ साथ इंग्लैंड की बढ़त 136 रन की हो गई है। अब सिर्फ तीन सेशन यानी कि 90 ओवर का खेल बचा है। इसमें वेस्ट इंडीज को ऑल आउट भी करना है, इंग्लैंड को एक अच्छा स्कोर भी बनाना है, तो मुकाबला काफ़ी दिलचस्प हो गया है। लेकिन बात करें वेस्ट इंडीज ने चौथे दिन की शुरुआत दो सौ अट्ठासी रनों से की, जब ब्रैथवेट तीन सौ सैंतीस गेंदों पर 12 चौके की मदद से 109 रन पर बल्लेबाजी कर रहे थे। डे फोर में ही कप्तान ने निचले क्रम के बल्लेबाजों के साथ कई छोटी छोटी साझेदारियां की। ब्रैथवेट की पारी का अंत Jack Leach ने उन्हें बोल्ड करके दिया। एक सौ साठ, 160 रनों का बड़ा स्कोर बनाया। मैराथन पारी में विंडीज कप्तान ने 489 बॉल्स का सामना किया, चार सौ नवासी गेंदें, और इन्होंने लगभग 710 मिनट, 710 मिनट्स तक बल्लेबाजी भी की। लेकिन आपको बताएं कि ब्रैथवेट की यह पारी मेजबान टीम के पूर्व कप्तान और दिग्गज बल्लेबाज ब्रायन लारा के 400 रन के वर्ल्ड रिकॉर्ड के बाद किसी वेस्ट इंडीज खिलाड़ी द्वारा खेली गई सबसे लंबे पारी है। ब्रैथवेट ने इंग्लैंड के खिलाफ 710 मिनट तक बल्लेबाजी की। वहीं ब्रायन लारा ने इंग्लैंड के खिलाफ ही साल 2004 यानी कि 2004 में 778 यानी कि 778 मिनट तक बल्लेबाजी करने का रिकॉर्ड दर्ज किया। इस दौरान ही 400 रन की नाबाद पारी खेलकर लारा ने वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाया था। ब्रायन लारा ने अपने 400 रनों के वर्ल्ड रिकॉर्ड के दौरान 582 बॉल्स का सामना किया। इसके बाद Kraigg Brathwaite ने विंडीज के खिलाफ एक पारी में सबसे ज्यादा गेंद खेलने वाले गेंदबाज बने। उन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ बारबाडोस में ही 489 बॉल का यानी कि चार सौ नवासी गेंदों का सामना किया। ब्रैथवेट के आउट होते ही विंडीज की पारी ने सिमटने पर ज़्यादा समय नहीं लगाया। 411 रनों पर ढेर होकर इंग्लैंड को छियानवे यानी कि 96 रन की लीड हासिल करने में मदद की। खराब रोशनी की वजह से चौथे दिन का खेल दो ओवर पहले खत्म कर दिया गया। अब तक इंग्लैंड कुल 136 रन के साथ आगे चल रही है। लेकिन बात करें इस मुकाबले की तो मुकाबला काफ़ी इंटरेस्टिंग हो चुका है। मैच ड्रॉ की स्थिति की तरफ ही जा रहा है। लेकिन Kraigg Brathwaite ने 17 चौके अपनी इस पारी में लगाए और बत्तीस, thirty two point seven two के स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी करी और इनका पर्सनल हाईएस्ट जो स्कोर टेस्ट का है वो है 212 का। ये इनका 10वां शतक था, तो इनके लिए तो बहुत बड़ी बात है, कप्तान के रूप में इन्होंने मैच बचा दिया, वरना ये मुकाबला ड्रॉ हो जाता। ड्रॉ नहीं बल्कि इंग्लैंड जीत जाती अगर जिस तरीके से बल्लेबाजी करी वेस्ट इंडीज़ ने पहली पारी में। Next9sports की रिपोर्ट।